हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ixamBee में। तो गाइज एट लास्ट SSC ने अपना cgl का टीयर 1 का 2022 में जो एग्जामिनेशन थे उसका result यहाँ पे जारी कर दिया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो टीयर 1 था वो 1/12 से 13/12 के बीच में यहाँ पे करवाए गए थे, जो कि हमारा कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन। ओके, तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही है कि जो एग्जामिनेशन कराए गए थे ये जो डेट्स है हमारी ये आपने याद रखनी है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे जो ये मार्क्स यहाँ पे टीयर 1 के थे, जो बच्चे जो जिन बच्चों ने यहाँ पे स्कोर किया है, शॉर्टलिस्टेड हुए हैं, वो टीयर 2 एग्जामिनेशन के लिए शॉर्टलिस्ट हुए हैं। अब यहाँ पे जो सेपरेट कट ऑफ बनाई गई है फिक्स्ड की, ठीक है, तो वो है पोस्ट। यहाँ पे आपकी कौन कौन सी एओ जो कि होता है असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर और असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर, ये लिस्ट 1 है। दूसरी लिस्ट जो है हमारी वो है जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर, जिसे हम बोलते हैं जेएसओ। और यहाँ पे जो बाकी पोस्ट है जैसे कि आपने देखा होगा एसआई, इन आप देख रहे हो इनकम टैक्स हो गया, और जो जो वैकेंसीज आती हैं उसके लिए लिस्ट 3 है। तो यहाँ पे आप देखोगे जो टीयर 1 का कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन है वो मल्टीपल शिफ्ट्स में कराया गया था और जो मार्क्स यहाँ पे बच्चों ने स्कोर किए गए हैं, ठीक है, तो यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन के तहत उनके मार्क्स को यहाँ पे पब्लिश किया गया है वेबसाइट में। तो यहाँ पे आप देख लो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि आपका नॉर्मलाइजेशन के बाद यहाँ पे आपके मार्क्स के तहत यहाँ पे क्या करा है इन्होंने, जो यहाँ पे कट ऑफ है उसको जारी किया है। तो यहाँ पे जो भी बच्चे पास हुए हैं वो टीयर 2 के लिए जाएंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे क्या है, देखिए यहाँ पे टीयर 1 का कौन कौन से बच्चे अपीयर हुए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो कट ऑफ क्या है। देखिए पेपर 1 और पेपर 3 जो कि है आपका जीएस फाइनेंस एंड इकोनॉमिक्स, और ये किसके लिए है, ये है आपका असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर और असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर। तो ये उसकी लिस्ट है जो कि मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे आप देख रहे हो एससी की है 137 गई है मेरिट, यहाँ पे कैंडिडेट अवेलेबल आप देख सकते हो। एसटी की 131 है, ओबीसी की 152.9 समथिंग है, ईडब्ल्यूएस की 154.8 है, यूआर की 158.3, ओएच 128.5, एचएच 96.4, पीडब्ल्यूडी और अदर्स है हमारा 72.7। ओके, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। और कितने बच्चे इन्होंने सेलेक्ट किए इसके लिए, इसके लिए करे हैं 25,071 बच्चे। अब यहाँ पे आप दूसरी लिस्ट देख सकते हो, यहाँ पे टीयर 1 का result है। ओके, ये किसके लिए है, ये है आपका जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हो जूनियर स्टैटिस्टिकल के लिए यहाँ पे ये मार्कशीट, यहाँ पे आपको कट ऑफ देखने को मिलेगी। कितनी है एससी की 150 है, एसटी की 150.3, ओबीसी की 167.19, ईडब्ल्यूएस की 169.35। कितने बच्चे इन्होंने अवेलेबल यानी कि जो पेपर 2 के लिए इन्होंने सेलेक्ट किए हैं वो करे हैं 1149। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट आता है ये जो कि पोस्ट है आपकी एओ और जेएसओ के बाहर, जैसे कि आपका इनकम टैक्स और जो जो भी यहाँ पे आती है वो सब यहाँ पे आपको देख रहे हो। टीयर 1 यही सबसे जो इंपॉर्टेंट होता है बच्चों के लिए होता है। यहाँ पे एससी की 89.8 है, एसटी की आप 77.5 देखोगे, ओबीसी की 114.2 है, ईडब्ल्यूएस की 102.3 है, यूआर की 114.2 है, ईएसएम की 40 है, ओएच यानी ईएसएम मतलब एक्स सर्विसमैन हो गया, ओएच, एचएच और वीएच की आप देख रहे हो यहाँ पे 70, 40 और 40 और पीडब्ल्यूडी अदर्स यहाँ पे आपका 40। टोटल बच्चे इन्होंने कितने सेलेक्ट करे हैं इसके लिए, ये करें 36,432। तो ये थी गाइस हमारी जो आपने देखा होगा। और आप यहाँ पे एक जो हमारा वीडियो है अश्वनी सर का वो आप देख सकते हो, उन्होंने यहाँ पे जो प्रिडिक्शन किया था, जो स्कोर यहाँ पे प्रिडिक्शन किया था उसी से मिलता जुलता यहाँ पे आया है। तो आपने चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है आगे की सभी जानकारियों के लिए।